नीट की अंडर ग्रेजुएट प्रवेश परीक्षा के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है और आज इस मसले पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस DY Chandrachud ने कहा कि एक बात साफ है कि पेपर लीक हुआ है, इसमें कोई संदेह नहीं है कि परीक्षा की पवित्रता से समझौता किया गया। इस लीक की सीमा क्या है, यानी कितना लीक हुआ है, कितने छात्र इससे प्रभावित हुए हैं, इसकी प्रकृति क्या है, ये हमें पता लगानी होगी। हमें दोबारा परीक्षा का आदेश देते समय सावधान रहना होगा क्योंकि हम 23 लाख छात्रों के करियर से जुड़े हैं। केंद्र और NTA की तरफ से गलत करने वाले और लाभार्थियों पर क्या कार्रवाई की गई है, ये सुप्रीम कोर्ट ने सवाल खड़ा किया है। नीट से जुड़ी 35 से ज़्यादा याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही है और ये पूरा का पूरा मसला काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील है। नीट देश की वो परीक्षा है जिसमें सबसे ज़्यादा छात्र हिस्सा लेते हैं। इस साल 23 लाख छात्र इस परीक्षा में बैठे और इसका पेपर लीक होने के बाद से ये छात्र काफ़ी परेशान हैं, उनके अभिभावक काफ़ी परेशान हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी शरद शर्मा हैं। शरद, सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ने जो आज कहा है उसे देखते हुए ये तो साफ है कि नीट का पेपर लीक हुआ है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उनका जो दूसरा दूसरी टिप्पणी है उससे लगता है कि शायद नीट को पूरी तरह से रद्द न, न किया जाए। हो सकता है सुप्रीम कोर्ट इस मसले पर काफ़ी गंभीरता से विचार करे।
सबसे पहले तो सुशील जी, हमें समझना होगा कि पहली बार देश के चीफ जस्टिस इस मामले की सुनवाई कर रहे हैं। इससे पहले वेकेशन बेंच के सामने, यानी कि जब कोर्ट की छुट्टी चल रही थी तो, तो उस समय जो भी जज उपलब्ध थे उन्होंने मामले को सुना, लेकिन विस्तृत तौर पर यह मानना चाहिए कि आज पहली बार ही इस मामले की सुनवाई हो रही है। तो इस समय जब सुनवाई चल रही है तब देश के चीफ जस्टिस इस मामले को समझना चाह रहे हैं और जो सबसे अहम बात वो समझना चाह रहे हैं याचिकाकर्ताओं से, सरकार से, वो ये है कि ये जो लीक हुआ है ये कितना बड़ा है, इसका पैमाना कितना बड़ा है। यह कहने का मतलब ये है कि अगर बहुत छोटे से इलाके में हुआ है या बहुत कम छात्र ऐसे हैं जो इसके लाभार्थी बने हैं लीक होने के, तो क्या उस सूरत में पूरे देश में जो 23 लाख 24 लाख छात्रों ने परीक्षा दी है, क्या पूरे देश में परीक्षा को रद्द करवा देना चाहिए जैसे कि मांग की जा रही है? चीफ जस्टिस का ये कहना है कि ये जो रीटेस्ट का जो ऑप्शन है ये लास्ट विकल्प होगा, लेकिन उससे पहले जो सुप्रीम कोर्ट है वो अभी ऐसा लग रहा है कि एक मल्टी डिसिप्लिनरी कमेटी यानी कि अलग अलग एक्सपर्ट की एक कमेटी बनाना चाहता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट खुद जो देश के चीफ जस्टिस हैं वो इस मामले के एक्सपर्ट नहीं हैं। वो चाहते हैं कि एक कमेटी ऐसी बन जाए जिसमें एक्सपर्ट हों जो इस मामले को समझते हैं और फिर वो सारे पहलुओं को का परीक्षण करके सुप्रीम कोर्ट को बताएं और उस आधार पर सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुनाए। लेकिन ये अभी कोई अंतिम फैसला नहीं हुआ है कि एक कमेटी बन जाएगी। अभी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल ही रही है।
एक अहम बात यह भी है कि सरकार को यह कहा गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि डिनायल मोड में ना रहे, यानी कि सरकार इस चीज़ को खारिज करने में ना लगी रहे केवल कि कोई लीक हुआ ही नहीं है, लीक हुआ है, इस ये बात इस्टेब्लिश हो रही है, लेकिन बस पता ये लगाना है कि ये कितना बड़ा है, क्योंकि ऐसा नहीं कर सकते हैं कि बहुत कम लोगों के पास ये पेपर लीक होके पहुंचा हो और उसके आधार पर हम, इतना बड़ा देश है, कई लाख छात्र हैं, उन सब के उस सब ने जो मेहनत करी है, सबने जो अलग अलग जगह पे जाकर परीक्षा दी है, सबने जो है पैसा लगाया है, होटलों में रुके हैं तब जाके परीक्षा दी गई है, तो ये पूरे प्रोसेस को ही आप फिर से अगर करने लग जाएंगे तो भी छात्रों के लिए बहुत दिक्कत होगी। और उससे बड़ी बात, आप एक बार जब इस ये परीक्षा रद्द कर देंगे और दोबारा से करवाएंगे तो ये एक नज़ीर बन जाएगा और उसके बाद आगे बहुत सी याचिकाएं अलग अलग टेस्ट को रीटेस्ट करवाने के लिए, दोबारा से करवाने के लिए आ जाएंगी, जो देश की सबसे बड़ी कोर्ट के लिए बहुत बड़ा सरदर्द बन जाएगा। पूरी जो शिक्षा प्रणाली है उसके लिए, जो टेस्टिंग प्रणाली है हमारी, उस पर सवाल उठ जाएगा।
जी
तो इसलिए अभी सुप्रीम कोर्ट इस मामले को समझ रहा है। कुछ देर में संभव है कि कोई ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आए, हालांकि अभी कह नहीं सकते, हो सकता है सुप्रीम कोर्ट आज समय ले और कल अपना कोई आदेश जारी करे। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है।
बहुत बहुत शुक्रिया शरद इस पूरी जानकारी के लिए। तो इस मामले में जो भी फैसला होगा वो जल्द आएगा, क्योंकि छात्रों के भविष्य का सवाल है।